दोस्तों, इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे ट्रैक्टर की पूरी जानकारी, चित्रों से समझेंगे ट्रैक्टर की टेक्निकलिटी कैसे होती है, इंजन कैसे काम करता है, गियर बॉक्स से काम कैसे करता है, फाइनल रिडक्शन कैसे काम करती है, पूरी तरह विस्तार से एक एक चीज को, एयर क्लीनर कैसे काम करता है, सारे को एक ही वीडियो में समझेंगे। वीडियो लंबा होगा, वीडियो को अंत तक देखना। और मेरा नाम है गुरदीप सिंह और मैं एक बी टेक गोल्ड मेडलिस्ट हूँ एग्रीकल्चर के अंदर, और मैंने लगातार तेईस तेईस साल ट्रैक्टर इंडस्ट्री में काम किया है। मैंने पहले मैसी से शुरुआत की, स्वराज में काम किया, न्यू हॉलैंड में काम किया, सोनालिका में काम किया, एस्कॉर्ट में काम किया, महिंद्रा में काम किया, सभी कंपनियों में काम किया और लगभग मैं पाँच लाख से ज़्यादा किसानों को मिला हूँ, एक लाख से ज़्यादा ट्रैक्टर बेचे हैं और 500 नए डीलर के आसपास मैंने बनाए हैं। तो मेरे को सब मालूम है कि किसान गलती कहाँ पे करता है। और हाँ दोस्तों, एक खुशखबरी, जो अपनी किताब थी वो पंद्रह जुलाई को, जैसा पहले मैंने बताया, आ रही है। तो किसानों के लिए किताब है जो कभी किसी ने नहीं लिखी कि किसान गलती कहाँ पे करता है, कैसे वो किताब पढ़ के समझ जाए कि ट्रैक्टर खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, हमारी ज़िंदगी में पैसा क्यों नहीं आ रहा है, वो गलती समझ सके हर एक चीज़ के बारे में। उसमें मैंने विस्तार से लिखा है, क्योंकि जब मैंने यूट्यूब वीडियो बनाने चालू किए तो समझ में आया कि ये हमारे किसानों में ये चीज़ अवेयरनेस ही नहीं है। तो ये मैंने किताब लिखी है। और हाँ, इस किताब को के साथ मैं एक 20 घंटे का कोर्स दे रहा हूँ, उसको मनी स्क्रिप्टिंग और ब्लूप्रिंट बोलते हैं, अल्टीमेट मनी स्क्रिप्टिंग। हमारे माइंड के अंदर हमेशा पैसे को लेके कुछ हमारी गड़बड़ होती है, जिस वजह से हमारे पास पैसा नहीं आता है। तो 20 घंटे का कोर्स है जो मैं जाके सिंगापुर में एक ट्रेनिंग में सीख के आया था, वो आपके लिए लेके आ रहा हूँ। और ये भी मैं 15 जुलाई को स्टार्ट करूंगा और 15 जुलाई को ही हमारी किताब आएगी। और जो अभी जो हमारे सारे सब्सक्राइबर हैं वो किताब को खरीदेंगे, उनके लिए ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। जनरली मैं सिर्फ पच्चीस एक हज़ार का बेचता हूँ। तो और सबसे बड़ी बात है, जो भी खरीदेंगे मेरी अपनी ये किताब अभी उस उनके वहाँ जाके मैं वीडियो भी बनाऊंगा उनके साथ। तो ये लगभग मेरा जो खर्चा तीस एक हज़ार के आसपास बैठता है एक किताब के आसपास, तो मैं सिर्फ तेरह सौ निन्यानवे रुपये में आपको दूंगा। आप गूगल पे कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैं अभी नंबर डालूंगा उस पर व्हाट्सएप पे, और मेरे से बात भी कर सकते हैं किसी भी चीज़ को लेके। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो को अंत तक देखना, आप सारा ट्रैक्टर के बारे में समझ जाएंगे।
सबसे पहले बात करते हैं इंजन की। तो इंजन का ये सिलेंडर होता है इस तरीके से, सिलेंडर के अंदर ये इनलेट वाल होता है, ये आउटलेट वाल होता है और ये नोज़ल होती है यहाँ पे। अब जैसे ही पहले पिस्टन ऊपर नीचे यहाँ पे होता रहता है तो इसके पहले स्ट्रोक को समझते हैं। तो सबसे पहले स्ट्रोक में ये जो इनलेट वाल है ये ओपन होता है और पिस्टन नीचे की ओर आता है, जिससे इसके अंदर हवा भर जाती है। हवा अंदर भरने के बाद जैसे ही पिस्टन नीचे पर पहुंचता है तो ये वाला वाल बंद हो जाता है। अगले वाले वाल पिस्टन नीचे से ऊपर की ओर जाता है, जिसको दूसरा स्ट्रोक बोलते हैं। तो दोनों वाल बंद रहते हैं यहाँ पे, तो हवा कहीं से जाने की है नहीं। तो ये सत्रह अनुपात एक में दबा देता है, यानी सत्रह को एक में दबा देता है, जिससे इसका टेम्परेचर है जो हवा का वो 400 डिग्री तक ऊपर पहुंच जाता है।
अब टेम्परेचर 400 डिग्री तक ऊपर पहुँचा हुआ है, तो इसी समय ये डीजल यहाँ से इसके स्प्रे किया जाता है और जैसे ही स्प्रे किया जाता है, क्योंकि टेम्परेचर 400 डिग्री है, तो एकदम से यहाँ पे जो गैस है वो जल, गैस के हवा के साथ मिलकर जल जाता है। जलते ही ये पावर पैदा होती है, यहाँ से एक्सपेंड होता है एकदम से, एकदम से तेजी से पिस्टन नीचे की ओर ट्रैवल करता है और जैसे ही पिस्टन नीचे की ओर ट्रैवल करता है, नीचे पहुंचता है, तो ये आउटलेट वाल खुल जाता है हवा वाला। तो इस तरीके से ऊपर की ओर पिस्टन ट्रैवल करता है और सारी गैसें बाहर निकल जाती हैं। तो इसी तरह से पिस्टन को पूरी तरह से ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके ये रोटेट होता रहता है। तो ये था इंजन के बारे में, इंजन ऐसे काम करता है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखते हैं कि ये पिस्टन ऐसा होता है, मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। तो जो डीआई का पिस्टन ऐसा होता है, सबसे पहले ये जो ग्रू है ये स्टील का, ये एल्युमिनियम का पिस्टन बना होता है, ये ग्रू स्टील का डाला होता है, क्योंकि जब पिस्टन ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है तो रिंग भी ऊपर नीचे होकर यहाँ जगह बन जाती है, तो कंप्रेशन लीक हो जाता है। लेकिन अगर स्टील का ग्रू डाला होता है और स्टील का रिंग होता है तो इसको कंप्रेशन रिंग भी कहते हैं और इस ग्रू को एल्फिन पिस्टन कहते हैं, कहते हैं एल्फिन पिस्टन के अंदर। तो ये एक वाल होता है और नीचे यहाँ पे ये ऑयल रिंग होती है, ऑयल रिंग में स्प्रिंग डला होता है जो ऑयल को स्क्रब करके वापस अंदर डाल देती है। ये कनेक्टिंग रॉड है और ये वाला एक इस तरीके से खड्डा बना होता है दोस्तों। डीआई इंजन के अंदर क्या होता है, और इस तरीके से एक मंदिर बना होता है। तो जब हवा अंदर आती है तो इस तरीके से घूम रही होती है और जब इंजन में स्प्रे होता है ऊपर से, हवा जैसे स्प्रे करते हैं तो एकदम से यहाँ टकराता है, तो इस तरह के तो इस तरीके से घूम के पूरी तरह मिक्स होके ये पूरी तरह जल जाता है। तो पिस्टन का इस तरीके से ये बहुत अच्छा डिजाइन होता है, पिस्टन इस तरह से होता है। चलिए आगे चलते हैं, पूरा ट्रैक्टर समझना है हमको। अब इंजन हो गया तो अब बारी आती है क्लच की। जब भी, भी आप देखो इंजन से ताकत आती है क्लच के अंदर, तो ये फ्लाई व्हील जुड़ा होता है, उसी जो क्रैंक शाफ्ट है उसके साथ फ्लाई व्हील जुड़ा होता है। फ्लाई व्हील में जो ये लाल कलर की है ये क्लच प्लेट है। अगर इस तरीके से आप देखेंगे ना तो ये क्लच प्लेट लाल कलर की है और ये हरे कलर की प्रेशर प्लेट है और ये स्प्रिंग है और ये पीछे जो आप देख रहे हैं ना ये वाला हिस्सा, तो ये वाला हिस्सा इसका कवर है, ये प्रेशर प्लेट है और ये स्प्रिंग है। अब जैसे ही आप ऊपर से क्लच दबाओगे तो ये पीछे चला जाएगा, ये देखिए पीछे आ जाएगा, क्लच दबाते ही वो हिंज है यहाँ पे, मतलब जुड़ा हुआ हिंज है, तो ये पीछे चला जाएगा। तो जैसे ही क्लच दबाओगे तो ये फ्री हो जाएगा, तो यहाँ से पावर जानी बंद। अब जैसे ही क्लच आप छोड़ोगे तो ये बेरिंग है, स्प्रिंग लोडेड है, तो इस तरीके से इसको दबा देगा, तो इससे जो पावर है वो क्लच प्लेट से होती हुई पावर पीछे की ओर चली जाएगी। तो इस तरीके से हमारा क्लच काम करता है। इस और जो ये क्लच की खासियत ये है, अगर आप इसको आधा छोड़ेंगे ना, मतलब आधा छोड़ा आधा दबाया रखा तो क्लच प्लेट घिस जाएगी। इसको या तो पूरा छोड़ना है या पूरा दबाना है। आधा क्लच दबाओगे तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और 80% जितने भी नुकसान होते हैं क्लच प्लेट से वो इस वजह से होते हैं कि ये आधा दबाते हैं। इसको पूरा खोलना है, पूरा छोड़ देना है हमेशा क्लच को, तो आपको ये बहुत सारी लंबी उम्र देगा और बहुत अच्छा रहेगा। तो इसी तरह से ये लिखा हुआ क्लच प्लेट, कवर प्लेट, ये फिगर मैंने मेरी किताब अपनी किताब में भी डाला हुआ है ना, तो वहां से भी बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आएगा।
ट्रैक्टर में पावर कैसे कैसे ट्रांसफर होती है थोड़ा ये भी देख लेते हैं। इंजन से क्लच, क्लच से गियर बॉक्स, गियर बॉक्स से एक हिस्सा सीधा पीटीओ को चला जाता है पीछे की ओर, ये पीटीओ को चला गया, ये पीटीओ को आ गया, और दूसरा हिस्सा गियर बॉक्स से होते हुए फाइनल रिडक्शन की ओर जाके टायरों की ओर चला जाता है। तो इस तरीके से पावर ट्रांसमिशन होता है। तो हम गियर बॉक्स को अभी समझते हैं, फिर फाइनल रिडक्शन को समझेंगे, फिर फ्यूल डिलीवरी को समझेंगे। तो पूरी तरह से आज हम ट्रैक्टर के बारे में सब जान जाएँगे। आइए तो अब समझते हैं स्लाइडिंग मैश गियर बॉक्स कैसे होता है। ये क्लच से यहाँ पे पावर आती है तो एक रिडक्शन पहले यहाँ पे हो जाता है, ये वाला घूम रहा है, जैसे ये चार चक्कर घूमेगा तो ये एक चक्कर घूमेगा, तो यह फर्क होता है। अब इससे काउंटर शाफ्ट से पीछे को हो जाता है। ये वाले जो गियर है, मान लो जब अलग अलग गियर हैं तो इस तरह से अलग रहेंगे, ये इसके साथ नहीं जुड़े हुए हैं। अब जैसे ही इस गियर को सरका के यहाँ पे लाएँगे तो स्लाइडिंग, ये गियर यहाँ से सरका के लाया जाता है, इसलिए इसको स्लाइडिंग मैश बॉक्स गियर बॉक्स कहते हैं, यानी इसको सरकाने को ही कहते हैं। जैसे सरका के यहाँ लाया तो ये नीले कलर में आप देख रहे हो ऊर्जा आपकी जो पावर पीछे की ओर चलेगी फाइनल रिडक्शन की ओर। अब हरे में अगर इसको हम इधर सरका के लगा देते हैं, ये तो एक ही रब घूम रहा है, तो यहाँ जैसे पिंक वाले कलर के अंदर आप देख सकते हो ये पावर पीछे की ओर चलेगी, लेकिन ये वाला हिस्सा सीधा पीटीओ को जाता है जो 540 चक्कर पे घूम रहा होता है। तो इस तरह से स्लाइडिंग गियर बॉक्स काम करता है। तो अगले चलते हैं कांस्टेंट मैश के ऊपर, तीनों गियर बॉक्स देखेंगे कैसे काम करते हैं। कांस्टेंट मैश कैसे गियर बॉक्स कैसे काम करता है, ये क्लच, ये क्लच से ताकत आई यहाँ पे। कांस्टेंट मैश का मतलब है कि ये आपस में गियर हमेशा एक दूसरे के साथ रहते हैं, सरका के नहीं लगाना पड़ता, गियर हमेशा घूम रहे होते हैं एक साथ। ये पावर यहाँ से आई, अब ये जो डॉग है इसको इधर लगाएँगे तो डॉग में पावर जाके फिर डॉग उसके साथ घूमना चालू कर देगा उसी स्पीड के अंदर जिस स्पीड में ये घूम रहा है। मान लो ये 10 चक्कर पे घूम रहा है तो डॉग भी 10 चक्कर में घूमेगा और इस शाफ्ट को घुमा देगा, तो ये लगे रहते हैं। मान लो डॉग को सरका के इधर आगे लगाया जाता है तो गियर लग जाता है और पीछे सरका के दूसरा गियर लग जाता है। जैसे मान लो यहाँ पे घुमा रहा है तो ये जैसे ब्लू कलर वाला है, ब्लू कलर का होता हुआ पीछे चला गया, इधर से गया तो ग्रीन, ग्रीन के चक्कर घूम के इसमें वापस चला जाएगा। लेकिन ये कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स हमेशा कांस्टेंट रहता है। एक ये पीटीओ को चला गया और दूसरा डिफरेंशियल को चला गया। ये फिगर अपनी बुक के अंदर भी है तो आप वहां पे विस्तार, किताब के अंदर है, विस्तार से समझ सकते हैं। चलिए आप समझते हैं कि सिंक्रोमैश गियर बॉक्स कैसे होता है। अगर सिंक्रोमैश गियर बॉक्स को देखेंगे, सिंक्रोमैश में कांस्टेंट मैश की तरह होता है, लेकिन ये जो लाल कलर की है सिंक्रोमैश रिंग होती है। मान लो ये दस की स्पीड पे घूम रहा है और ये 20 की स्पीड घूम रहा है, तो ये जैसे ही इसको दबाएंगे आगे तो बीच में सिंक्रोमैश रिंग क्या करेगी, इन दोनों की स्पीड को 20 के चक्कर पे बराबर कर देगी, जिस वजह से गियर आप आसानी से बदल सकते हो। किसी भी जगह पे आप कभी भी कोई सा भी गियर आसानी से लगा सकते हो सिंक्रोमैश के अंदर। तो ये सिर्फ सिंक्रोमैश रिंग होती है यहाँ पे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने फिगर को बहुत आसान तरीके से समझाने के लिए इस तरीके से बनाया है।
तो आप आसानी से समझ सकते हैं। इसमें भी जो ये सीधा पीटीओ को चला जाता है और ये सिंक्रोमैश रिंग यहाँ से पाया, एक ग्रीन बन गया और एक ब्लू बन गया, जैसे ब्लू दिखाया गया कि पावर ये बराबर घूम रहे हैं, लेकिन यहाँ ब्लू वाला बनाया गया और यहाँ पे ग्रीन में, ये ग्रीन में घूम बनाया गया ताकि वो पीछे की ओर चला जाए। यानी ये गियर जो घूम रहे हैं यहाँ से ये एक, एक स्पीड पे घूमता है, ये दूसरी स्पीड पे घूमता है और इसी तरह से फाइनल रिडक्शन को चला जाता है और यहाँ से पावर पीटीओ को चली जाती है। इस तरीके से आप कांस्टेंट mesh sorry synchromesh gear box को आसानी से समझ सकते हैं ना, विस्तार के साथ। ये आपको जानना बहुत जरूरी है। जब भी आप थोड़ा सा सिंक्रोमैश गियर के बारे में समझ जाएंगे तो ये बड़ी गाड़ियों में कामयाब होता है। लेकिन कांस्टेंट मैश, कांस्टेंट मैश या स्लाइडिंग मैश हमारे ट्रैक्टर में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है क्योंकि ये हमेशा लंबी उम्र देता है। इसमें रख रखाव का खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, इसमें बहुत कम होता है। बहुत सारे हमारे जो अभी ट्रैक्टर आ रहे हैं उसमें सिर्फ कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स ही आता है ना। तो ये सिर्फ समझने के लिए बताया। जैसे कुबोटा वगैरह में ये गियर बॉक्स आ रहा है, ये महंगा होता है, इसीलिए उन ट्रैक्टरों की कीमत बहुत ज़्यादा होती है। तो आगे चलते हैं, आगे समझते हैं दूसरी चीज़ों के बारे में। पूरा ट्रैक्टर जानना है, एक ही वीडियो में पूरा ट्रैक्टर के बारे में अपने जानेंगे। फाइनल रिडक्शन तीन तरह के होते हैं। पहला है सिंगल रिडक्शन, फिर है इनबोर्ड रिडक्शन, फिर है हब रिडक्शन और फिर प्लानिटरी रिडक्शन। ये हम ताकत को यहाँ से इंजन में जैसे 2200 के आरपीएम है, फिर क्लच में आई, ये गियर बॉक्स में 2200 आई तो घूम रही है, तो इसको कम करने के लिए यहाँ पे कम किया जाता है। इस तरीके से कम किया जाता है ताकि हमारी जो ताकत है वो काम में आ सके। जैसे स्ट्रेट एक्सल में देखोगे तो आप सीधा पावर गियर बॉक्स में आई, गियर बॉक्स से फाइनल ड्राइव को गई, तो यहाँ पिनियन है, ये पिनियन और ये क्राउन बहुत बड़ा होता है यहाँ पे, जैसे मैसी में आता है, जो स्ट्रेट एक्सल होते हैं ना ट्रैक्टर उसमें आता है, स्ट्रेट एक्सल या सिंगल एक्सल रिडक्शन में आता है। तो ये सीधा क्राउन पे ही टायर को जुड़े होते हैं, ये एक डिफरेंशियल यूनिट जुड़ा होता है और सीधा क्राउन को या क्राउन से डिफरेंशियल यूनिट, डिफरेंशियल यूनिट से पावर इधर चली गई। लेकिन इसमें गड़बड़ क्या है, यहाँ पे जैसे ही झटका आया तो पूरा झटका क्राउन पे आएगा, इसीलिए सिंगल एक्सल जो सिंगल रिडक्शन में है उसमें क्राउन बहुत ज़्यादा टूटता है। ये हमेशा ध्यान रखने की योग्य बात है, आपको ध्यान रखना है कि जब भी ट्रैक्टर आप लेना है तो जहाँ मिट्टी सॉफ्ट है, आपका झटका बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, ट्रॉली पे बहुत ज़्यादा लोड नहीं डालना है, तभी ये वाले एक्सल कामयाब होते हैं। क्योंकि राजस्थान के अंदर बहुत ज़्यादा ये एक्सल काम में आता है क्योंकि वहाँ ज़मीन मिट्टी थोड़ी कमज़ोर है, वहाँ पे ये ट्रैक्टर चलाया जा जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं, दूसरे के बारे में समझते हैं। इन बोर्ड रिडक्शन में जैसे यहाँ से आपकी पावर आई गियर बॉक्स, गियर बॉक्स से पिनियन को जाती है। पिनियन का देखो ये क्राउन यहाँ पे छोटा है, इमीडिएटली यहाँ पे क्राउन से डिफरेंशियल यूनिट जुड़ा होता है, फिर ये वापस पिनियन को जाता है, पिनियन से बुल गियर को, बिल गुल से टायर को। अब देखिए यहाँ पे कोई अगर झटका आएगा तो सीधा झटका दो जगह बट गया, एक यहाँ पे और फिर क्राउन पे, यानी आधा आधा झटका बट गया, तो ये क्राउन व्हील पिनियन सेफ रहता है इसके अंदर। और जितने भी आपके जो गीली मिट्टी वाले हैं, क्योंकि ये जो सारा कुछ एक बक्से के अंदर बंद है, यानी जो उसकी हाउसिंग है उसके अंदर है, ये तेल में डूबे रहते हैं और टायर बाहर लगे हुए हैं, ये यहाँ से दूर होता है वहाँ पे, यहाँ ब्रेक्स होते हैं और फिर आगे जाके टायर लगा होता है। तो ये जहाँ पे भी आप धान की खेती है उसमें बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है ये। ये ट्रैक्टर धान की खेती में बहुत ज़्यादा कामयाब है, या गीली मिट्टी का काम है क्योंकि पानी घुसने का इसमें जगह नहीं होती, इस वजह से बहुत ज़्यादा कामयाब रहते हैं ना ये ट्रैक्टर। तो इस वजह से इन बोर्ड रिडक्शन बोलते हैं, यानी अंदर, इन बोर्ड का मतलब है बोर्ड के अंदर जुड़ा हुआ है सारा कुछ, है ना। तो अपनी बुक के अंदर भी है तो आप उसमें भी आसानी से वहां से समझ सकते हैं। चलिए अगले पे चलते हैं। अब बात करते हैं हब रिडक्शन। हब का मतलब है जो टायर के पास वाला रिडक्शन होता है। क्लच गियर बॉक्स से पावर आती है पिनियन को, पिनियन से पावर क्राउन को जाती है, क्राउन से डिफरेंशियल यूनिट से होती हुई जो टायर के पास, ये बिल्कुल टायर के अंदर लगा होता है, आपने हब रिडक्शन देखा होगा। तो यहाँ पे पिनियन को आती है और पिनियन से इस बुल गियर को, बुल गियर से टायर को पावर चली जाती है। अब आप देखिए, क्योंकि वो जैसे वो इनबोर्ड रिडक्शन के अंदर ये अंदर था, इसके ये बाहर लगा हुआ है, तो जैसे बाहर लगा हुआ है टायर थोड़े से पीछे हो गए हैं इसके अंदर, यानी हुक यहाँ पे आएगी तो ये तो ये ट्रॉली के अंदर आप देखोगे एंटी लिफ्ट एस्कॉर्ट का ट्रैक्टर है तो उसका हब रिडक्शन, हब रिडक्शन ही दिया गया उसके अंदर, क्योंकि हुक यहाँ पे आएगी तो हुक आगे होगी, टायर पीछे हो गए तो आगे से ट्रैक्टर उठेगा कम, आगे से उठेगा नहीं तो ट्रैक्टर बहुत आसानी से ट्रॉली के कामों में बहुत आता है। और ये जहाँ पे लोड खींचना होता है, गीली मिट्टी, गीली जगह पे ये ट्रैक्टर बिल्कुल कामयाब नहीं होता, क्योंकि अगर मान लो कीचड़ में चलाओगे तो यहाँ पे मिट्टी फंस जाएगी आपकी, यहाँ पे मिट्टी फंस जाएगी, मिट्टी फंसने की वजह से ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा काम ही नहीं करेगा आपका। तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला ट्रैक्टर है जो आपको सिर्फ ट्रॉली के अंदर और सूखी जगह पे ही कामयाब होता है। जैसे राजस्थान के अंदर ये ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा बिकते हैं क्योंकि वहाँ पे सूखी है, ये अंदर अंदर होता है और ये टायर के हब के अंदर ऐसे इस तरीके से टायर घूमता है, इसके अंदर लगा होता है ये, यानी टायर इसके अंदर होता है, छुपा होता है अंदर, टायर के अंदर ही लगा होता है, टायर के अंदर वाले हिस्से में लगा होता है, इसको हब रिडक्शन बोलते हैं। चलिए दोस्तों फाइनल प्लानिटरी रिडक्शन की ओर चलते हैं। फाइनल वो देखते हैं कि प्लानिटरी रिडक्शन कैसे काम करता है। इसमें सभी पूरे ट्रैक्टर के सारे सिस्टम बताऊंगा मैं। अब बात करते हैं प्लानिटरी रिडक्शन की, एपिसाइकिल रिडक्शन भी बोलते हैं इसको। पावर वैसे ही पहले इंजन, इंजन से गियर, क्लच, क्लच से गियर बॉक्स, गियर बॉक्स से यहाँ पे पावर आती है पिनियन में, पिनियन से क्राउन जुड़ा होता है, क्राउन में ये डिफरेंशियल यूनिट जुड़ती है, डिफरेंशियल यूनिट के अंदर से ये वाला हिस्सा जो दिखाया गया है इसको प्लानिटरी रिडक्शन का यूनिट बोलते हैं, दोनों तरफ है, और इससे फिर टायर को पावर जाती है। अगर इसको बड़ा करके देखते हैं तो प्लानिटरी रिडक्शन कुछ इस तरह से दिखता है। अब ये क्योंकि सारे गियर, आप देखो ये पूरा चक्कर घूमता है, ऐसे पूरा घूमेगा, ये, ये वाला हिस्सा पूरा घूमेगा तो ये वाले गियर भी घूमेंगे, तो इससे एक्सल जुड़ा होता है, या इसमें पहले इनपुट पावर दी जाती है तो इसके अंदर ये पूरा घूमता है तो इसके साथ टायर घूमते हैं, यानी एक चक्कर घूमेगा तो बाहर वाला चक्कर अंदर, बाहर वाला चक्कर एक चक्कर, तीन चक्कर घूमेगा तो अंदर वाला एक हिस्सा घूमेगा, ये, ये एक ही हिस्सा घूमेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे तीन गुना पावर कम की जा, कर दी जाती है। तो ये सबसे अच्छा, इसमें कोई सा भी झटका है, देखो तीन गुना तो झटका यहाँ पे कम हो गया, तीन जगह गियर बट गया और फिर यहाँ पे एक झटका कम हो गया, तो यानी वन चौथाई हिस्सा ही इस पे लोड पड़ेगा, कोई भी सा भी झटका है। तो ये भारत के अंदर सबसे अच्छा माना जाता है, लेकिन छोटे ट्रैक्टरों के अंदर अगर ये रहेगा तो डीजल बहुत ज़्यादा खाता है, इसीलिए आपको बड़े ट्रैक्टरों के लिए ही ये ट्रैक्टर चुनाव करना है। इस तरीके से प्लांटर रिडक्शन काम करता है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं दूसरी, सारे ट्रैक्टर के सारे सिस्टम एक ही वीडियो में बताने अपने इसमें, है ना। ऑयल बाथ एयर क्लीनर कैसे काम करता है इसको देखते हैं। सबसे पहले हवा, ये जो फिन लगे हुए हैं ना, या जैसे फिन लगे हुए हैं, बहुत तेजी से हवा घुसती है तो बहुत तेजी से घूमती है हवा। जैसे घूमेगी तो मोटे जो रेत के कण हैं वो यहीं पे रह जाएंगे। फिर हवा मोटे रेत कण का हो गया यहीं पे, एक इसको आपको रोज साफ करना है। जब भी आप रेत में काम करोगे तो डेली इसको साफ करना है। फिर हवा यहाँ से अंदर आती है, अंदर आती है, जो रेत के बारीक कण हैं, ऑयल बाथ मतलब हवा में नहला दिया जाना, ऑयल में ऑयल बाथ का मतलब है हवा में हवा को नहला देना। जब हवा में नहलाया जाता है, जो बारीक रेत के कण हैं वो सारे यहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं, इससे हवा साफ होकर यहाँ चली जाती है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, इसको जब भी आपके पास ऑयल बाथ एयर क्लीनर है तो आपने रेत में एक दिन काम करने के बाद ये ऑयल साफ करके वापस डालना है, इसको वापस साफ करना है। होता क्या है कि आप ये साफ करते नहीं हैं, और इसको इंजन का नाक भी बोला जाता है। जब हमारा नाक ही खराब हो गया तो मुश्किल हो जाती है ना। तो इस तरीके से ऑयल बाथ काम करता है। चलो ड्राई टाइप देखते हैं कैसे काम करता है। ड्राई टाइप में भी ये देखिए आप, इसी में फिन लगे होते हैं, तो हवा बहुत तेजी से घूमती है यहाँ पे, बड़ा मोटा कचरा यहीं पे फेंक देता है बाहर। जैसे मोटा कचरा बाहर रह गया और ये हवा यहाँ से आई, तो ये बहुत भारी पेपर का एक फिल्टर होता है, कपड़े पेपर का मिक्स करके बनाया जाता है। इस फिल्टर में मोटे मोटे रेत के कण यहाँ आ जाते हैं और फिर ये बहुत बारीक फिल्टर होता है, तो यहाँ पे आके हवा पूरी तरह से साफ होकर इधर चली जाती है। और इसमें देखो ऑयल की जरूरत नहीं है, सिर्फ इस फिल्टर को जब भी ये चोक हो जाता है आप इसको साफ करते सकते हो आसानी के साथ, और ये एक बॉक्स के अंदर बंद होता है। तो इस तरीके से जितने भी बड़ी गाड़ियां हैं उसके अंदर ये फिल्टर होता है। आजकल सभी ट्रैक्टर, बहुत सारे ट्रैक्टरों में जो बड़े ट्रैक्टर हैं उसमें ये वाला फिल्टर आता है और इसको आसानी से आप बदल भी सकते हैं। और ज़्यादा इसकी उम्र बहुत लंबी होती है, हज़ार घंटे तक इसकी उम्र होती है, बहुत अच्छा चलता है ये फिल्टर, बहुत अच्छा होता है। अलग अलग ट्रैक्टरों में अलग अलग दिए जाते हैं। चलिए आप fuel injection system पे देखते हैं कि फ्यूल इंजेक्शन सीआरडी कैसा होता है, इनलाइन पंप कैसे होता है, उसको समझते हैं। अपना डीजल जब इनलाइन पंप के अंदर टैंक से डीजल फिल्टर ये वाटर सेपरेटर में आता है, यहाँ पे वाटर सेपरेटर मैं अभी अलग वीडियो बना के बताऊंगा। वाटर सेपरेटर के अंदर डीजल क्योंकि पानी भारी होता है तो पानी नीचे इकट्ठा हो जाता है। ये नीचे जो नट है जिसके दो लेवल होते हैं, तो एक लेवल ऊपर हो गया, जैसे वो रिंग ऊपर उठ जाती है पानी के साथ, तो ऊपर उठ गई तो ये वाला खोल के आपको यहाँ से पानी निकाल देना है और फिर आगे ये प्राइमरी फिल्टर और सेकेंडरी फिल्टर में चला जाता है। यहाँ से ये पंप की ओर जाता है। अब पंप के साथ आपने इनलाइन देखा होगा, इनलाइन का मतलब है हर एक पंप से हर एक के लिए अलग लाइन निकलती है। जैसे चार सिलेंडर दिखाए गए हैं तो चारों के चारों यहाँ पे लाइन निकलती है, और जब इसमें पिस्टन टॉप पे जाता है, हवा को दबाता है, तो इसमें स्प्रे कर दी जाती है। अब स्प्रे करने के बाद इसमें ये जैसे ही जलेगा तो ये नीचे की ओर आ जाएगा पिस्टन, तो पावर स्ट्रोक मिलेगा। अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइमिंग में ये होता है। और ये जैसे नोजल के साथ ये पिंक कलर वाली लाइन जुड़ी हुई है ना, तो ये जैसे ही डीजल ज़्यादा एक्स्ट्रा बचता है तो ये डीजल टैंक को वापस आके डीजल टैंक में डाल दिया जाता है इसको। तो इस तरह से इनलाइन पंप काम करता है। चलो सीआरडी देखते हैं, सीआरडी कैसे काम करता है।
सीआरडीआई के अंदर दोस्तों ये देखो, ये पहले वाटर सेपरेटर में आता है, वाटर सेपरेटर से नीचे डीजल फिल्टर, प्राइमरी, सेकेंडरी और पंप की ओर जाता है। आप देखिए यहाँ पे पंप एक ही लाइन निकल रही है यहाँ से, इसको पूरा प्रेशर एक ही लाइन के अंदर मेंटेन होता है। और ये पूरी लाइन, ये देखो चारों के चारों सिलेंडर, मान लो चार सिलेंडर ट्रैक्टर है तो पूरी पूरी लाइन होती है। अब इसे एक डीजल का जो एक्स्ट्रा डीजल होता है निकल के वापस अपना डीजल टैंक में चला जाता है। और लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पे कंप्यूटर की चिप जुड़ी होती है। ये चिप, चिप क्या करती है, जब कौन से सिलेंडर के अंदर कितना डीजल डालना है ये तय करती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये कंप्यूटर चिप में जो इनपुट होती है ना, कौन से, कौन से सिलेंडर में कितना, कौन से सिलेंडर में कितना डीजल डालना है ये तय करती है, ये इनपुट तय करती है। कौन से सिलेंडर में कितने लोड पे चल रहा है, कितनी स्पीड है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन इस कंप्यूटर चिप में होती है। वो ये निर्णय लेता है कौन से सिलेंडर को कितना डीजल डालना है। तो इस सिलेंडर, इस सिस्टम के अंदर बहुत सारा डीजल की बचत होती है और ये बहुत ज़्यादा डीजल बचाता है। इस वजह से ये सिस्टम बहुत उपयोगी होता है, लेकिन ये महंगा होता है क्योंकि कंप्यूटर की चिप हमेशा महंगी होती है। तो इस वजह से ये पूरा इस तरह से हमारा सीआरडीआई सिस्टम काम करता है, है ना। इसको common rail fuel injection system करते हैं क्योंकि ये एक ही रेल है, इसकी बहुत सारी रेल नहीं है ना। Common rail DI, D direct injection, DI का मतलब डायरेक्ट हो गया, कॉमन रेल, एक ही रेल से डीजल की सप्लाई की जाती है और वो कंप्यूटर चिप द्वारा नियंत्रित होती है, तो इसको सीआरडीआई सिस्टम कहते हैं।
और दोस्तों कैसा समझ में आया आपको? हर एक चीज को विस्तार से समझाया, गलती नहीं करना। इसको वीडियो को वापस देख के समझ लेना कौन सा ट्रैक्टर हमारे लिए अच्छा है, वो कौन सा अच्छा नहीं है, है ना। तो सिर्फ इसमें पीटीओ के बारे में नहीं बताया, उसका अलग से पूरा वीडियो बना के मैं समझाऊंगा कि कौन सा पीटीओ है। वैसे सिर्फ 540 की जरूरत होती है, बाकी सब दिखावा है। ओके दोस्तों, खुश रहिए, एंजॉय करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।